हेलो दोस्तों, तो आज हम समझने वाले हैं gearbox के बारे में। बहुत ही प्यारी सी वीडियो है, ठीक है, शेवरले ने बनाई है और ये बहुत ज़्यादा पुरानी वीडियो है, तो ब्लैक एंड वाइट में होगी लेकिन बहुत अच्छा समझ आएगा। तो बेसिक से शुरू करेंगे और आगे की ओर बढ़ेंगे। इसका नाम है वीडियो का स्पिनिंग लीवर्स, तो लीवर जो स्पिन करते हैं, ठीक है। तो एक बार की बात है पुरानी कि जब इसकी इन्वेंशन हुई लीवर की, ठीक है, लीवर की, तो उन्होंने आर्किमिडीज ने एक, एक कॉन्सेप्ट दिया लीवर का, और उनको इतना गुमान हो गया, वो कहते हैं मुझे तो एक फलक्रम दो, एक लीवर दो, मैं तो धरती हिला दूं लीवर से, ठीक है। लीवर के ऊपर मेरी वीडियो अलग से है, एक वीडियो वो देख सकते हैं आप, लीवर समझना है, नहीं तो यहाँ से भी आपको लीवर के बारे में समझ आ जाएगा और उसके बेस पे आपको गियर समझ आ जाएंगे, gearbox समझ आ जाएगा। तो ये कहता है गिव मी अ लीवर, ठीक है, enough long and fulcrum I will move the earth, मैं अर्थ हिला सकता हूँ, ठीक है, इतना बड़ा। अब लीवरेज का इन्होंने एग्जाम्पल देना है। अब देखिए हमारे पास लीवर हर जगह पे है, चाहे आपने इसको ओपन करना हो, ठीक है, बोतल ओपन करते हो वहाँ पे भी लीवर का इस्तेमाल करते हो, देखो इसको भी लीवर का इस्तेमाल करते हो, ये भी क्या खेल रहे हैं, लीवर का इस्तेमाल कर रहे हैं, इसके सेंटर में फलक्रम है। यहाँ पे भी किसका इस्तेमाल हो रहा है, लीवर का। लीवर का इस्तेमाल हो रहा है कि फोर्स हम, हम दूर से लगाएं, हम दूर से फोर्स लगाएं, लेकिन जो वेट उठाना है वो पास से उठाया जाए, और ये फलक्रम है, और वेट जो है वो पास से उठाया जाए, तो उससे क्या होता है कि हमें इजी हो जाता है काम करना, इजी हो जाता है। ये भी हम देखें तो ये, ये किसका काम है, ये भी लीवर का ही काम है। ओके, अब लीवर के लिए एग्जांपल सी देते हैं सिंपल सी, कि फलक्रम हम देखते हैं, इसको फलक्रम मान लेते हैं, और ये हमारे पास यहाँ पे लीवर है, यहाँ पे 10 पाउंड का वेट रख दिया यहाँ पे, ठीक है। अगर ये डिस्टेंस देखो, ये वाला डिस्टेंस डबल कर दें और ये सिम, ये 1 मीटर है मान लो और 2 मीटर है, तो ये फाइव, पाँच पाउंड ने उसको बैलेंस कर दिया। अब अगर देखो 5 ये है, ठीक है, 5 ये है और इसने 25 को बैलेंस कर दिया, ठीक है। दोबारा देखो इस चीज को, 5 ये है, इसने 25 को बैलेंस कर दिया, मतलब 5 गुना ये लेंथ इसकी 5 गुना है। तो लीवर से हमने समझा कि हम, हम इसको ज़्यादा, मतलब कम फोर्स लगा के ज़्यादा वेट उठा सकते हैं लीवर की एग्जांपल से। हम इसको क्या करेंगे, दो लीवर इस तरह से जोड़ देंगे, दो लीवर इस तरह से जोड़ देंगे ताकि हम फोर्स कम लगाएं और ज़्यादा हमें लीवरेज मिले, ठीक है, लीवरेज ज़्यादा मिले। इसी को यूज़ करके हमने लीवर को जोड़ते हुए gearbox बनाए। है क्या सिंपल मैकेनिज्म लीवर।
और इसके बेस पे हमें गियर्स बने हमारे पास, आप समझ रहे हो। तो हमने इसको फायदा उठाया कि दूर ये फोर्स लगाएंगे और हमारे पास टॉर्क बढ़ जाएगी, हमारे पास टॉर्क बढ़ जाएगी। इस तरह जब इसको मूव करते हैं तो छोटा गियर जब बड़े को मूव करता है तो टॉर्क बढ़ जाती है हमारे पास, टॉर्क बढ़ती है, उससे फायदा मिलता है, ठीक है। हमने इस चीज़ को समझना है कि जब एक चीज़ याद रखना सिंपल सी, छोटा गियर बड़े गियर को चलाएगा तो टॉर्क बढ़ेगी और स्पीड कम हो जाएगी, लेकिन बड़ा जब छोटे को चलाएगा तो स्पीड बढ़ जाएगी, यहाँ पे स्पीड बढ़ जाएगी और टॉर्क कम हो जाएगी। बस हमें ये चीज़ समझनी है। अब इसका जो फ़ायदा है ना, हमने gearbox में ले लिया। गियर्स हर जगह पे यूज़ होते हैं, आप हैरान हो जाओगे, हर जगह पे आपको गियर्स दिखेंगे, ठीक है। गन्ने के जूस में मशीन होती है ना जो, उसमें भी गियर्स इस्तेमाल होते हैं, देख लो कितने, और नहीं तो गन्ने का जूस निकालना मुश्किल हो जाए वहाँ, ठीक है। अब बात आती है गाड़ियों की। गाड़ियों में हमने gearbox डाला। gearbox डाला क्यों? क्योंकि हमने देखिए गाड़ी हैवी है, अब गाड़ी हैवी है, उसको चलाने के लिए स्टार्टिंग में टॉर्क ज़्यादा चाहिए और स्पीड कम, ठीक है। टॉर्क ज़्यादा चाहिए और स्पीड कम चाहिए पहले गियर में, है ना। तो हम क्या करते हैं, टॉर्क बढ़ा देते हैं। टॉर्क किस तरह से बढ़ाते हैं? gearbox की हेल्प से। अब बाद में क्या, कभी आपने गाड़ी स्टार्ट की है कि सीधा फोर्थ गियर में स्टार्ट चलानी शुरू कर दी? नहीं, ऐसा नहीं होगा। हम क्या करेंगे, पहले गियर में पहले डालेंगे, फिर सेकंड गियर, फिर थर्ड, फिर फोर्थ गियर, इस तरह से चलते हैं। तो पहले में हमें टॉर्क ज़्यादा मिलती है, गाड़ी मूव कर जाती है। दूसरे में थोड़ी सी स्पीड बढ़ती है, टॉर्क कम हो जाती है। तीसरे में और स्पीड और फोर्थ में और ज़्यादा स्पीड बढ़ जाती है। अब हम बिल्कुल ही स्क्रैच से शुरू करेंगे, बिल्कुल बेसिक पॉइंट से शुरू करेंगे। तो यहाँ पे दो शाफ्ट्स लगाते हैं, ठीक है। ये वाली शाफ्ट है जिसका नाम है इंजन शाफ्ट, जो कि इंजन से पावर आएगी, और ये है ड्राइव शाफ्ट, जो क्या है, व्हील को पावर जाएगी, जिससे व्हील को पावर जाएगी। अब हमारे पास एक और शाफ्ट लगेगी और वो लगेगी यहाँ पे, जिसको हम कहेंगे काउंटर शाफ्ट। क्या कहेंगे? Counter shaft. अब यहाँ पे हम गियर्स लगा देते हैं, गियर्स लगाते हैं और ये आपस में हमेशा जुड़े रहेंगे। ये वाले गियर जो है ये आपस में जुड़े रहेंगे, ठीक है। सिंपल सी बात। इसको अब यहाँ पे जो गियर है, ये यहाँ पे जो गियर है ये क्या है, इसकी शाफ्ट के ऊपर फ्रीली मूव कर रहा है। फ्रीली मूव करने का मतलब है कि ये घूमेगा तो शाफ्ट नहीं घूमेगी, ये याद रखना। फ्रीली मूव करने का मतलब है कि हमारे ऊपर हाथ में कड़ा पहना हुआ है, कड़े को अगर घुमाएंगे तो हाथ थोड़ा ना घूमेगा ना, फ्रीली मूव करेगा कड़ा हमारे हाथ के ऊपर, ठीक है। तो हम इसको फ्रीली मूव करा रहे हैं। इसके बाद हम इसके साथ गियर यहाँ पे एक बड़ा और यहाँ पे एक छोटा यहाँ पे लगा देते हैं, ओके। अब देखिए हमारे पास क्या है, ये इसके साथ लॉक है, ये इस, क्योंकि ये नहीं घूम रहा ना, ये कैसे घूम जाएगा। अब हम देखते हैं कि इंजन को चला देते हैं। अब इंजन जब चलता है ना, अब ये न्यूट्रल पोजीशन में है। न्यूट्रल में किस तरह से है कि मैं यहाँ पे आपको दिखाऊं तो ये न्यूट्रल पोजीशन में किस तरह से है कि यहाँ से पावर आई, इसने इसको घुमा दिया, ये सारी शाफ्ट घूम रही है, इससे ये गियर तो घूम रहा है, लेकिन ये शाफ्ट नहीं घूम रही है। क्यों? क्योंकि ये क्या है, ऊपर फ्रीली मूव कर रहा है, समझ रहे हैं, फ्रीली मूव कर रहा है। तो हमारे पास फ्रीली मूव होने के कारण शाफ्ट में पावर नहीं जा रही, मतलब टायर नहीं घूम रहे हैं, टायर नहीं घूम रहे हमारे पास, हमें अभी न्यूट्रल में है, तो न्यूट्रल में हमारे पास गाड़ी खड़ी है। अब यहाँ पे ये जो है ये एक तरह से क्या है, एंगेज करने के लिए ये मूव कर सकता है और ये शाफ्ट के साथ जुड़ा हुआ है, और लेकिन ये इस तरह से मूव कर सकता है, ये शाफ्ट के साथ है, इस तरह से घुमाओगे तो शाफ्ट भी घूमेगी इसके साथ। अब एक गियर लगा दिया जो क्या है इसके ऊपर मूव कर सकता है, ठीक है। इस चीजों को समझते रहना किस तरह से बेसिक्स बने थे। ये इस तरह से मूव कर सकता है इधर उधर, ठीक है। अब इसका नाम स्लाइड कर रहा है ना, इसलिए इसको कहते हैं sliding mesh gear box. Sliding, अभी ये देखिए न्यूट्रल में है तो यहाँ से न्यूट्रल में अभी हम करना चाहते हैं कि हम गियर डालें इसके अंदर, ठीक है। गियर डालना चाहते हैं तो हम इसकी सेटिंग करेंगे, क्यों? क्योंकि फर्स्ट गियर में चाहिए, फिर से मैं आपको कहूँ कि हमें चाहिए ज़्यादा से ज़्यादा टॉर्क। हमने क्या किया, इसको इधर कर दिया। अब हमारे पास पावर कहाँ से जाएगी, ये इसके साथ मैच कर गया। अब इसमें एक और चीज़ देखो, ये छोटे वाला गियर बड़े को चला रहा है। मैंने क्या कहा था, जब छोटा गियर बड़े को चलाता है तो टॉर्क ज़्यादा मिलती है। तो पहला गियर है हमारे पास, तो यहाँ पे जो टॉर्क बढ़ी है उसका फायदा लेंगे हम। अब हमारे पास जब इंजन रोटेट करेगा तो यहाँ से इंजन से पावर आएगी, ये इसको घुमाएगा, ये शाफ्ट पूरी घूमती रहेगी, ये तो घूमती रहेगी, ठीक है। यहाँ पे जो इस साइड इंजन की आरपीएम है वो है 90 आरपीएम, ठीक है, 90 आरपीएम। लेकिन यहाँ पे कितनी होगी, 30 आरपीएम, 30 आरपीएम। मतलब छोटा गियर जो था ना वो मान लो 10 टीथ थे उसके, 10 टीथ थे, और ऊपर वाले के 30 टीथ थे। ये 3 बार घूमेगा तब जाके ये एक बार घूमेगा, ठीक है। तो मैं एक बार दिखा दूं आपको इस चीज का समझाने के लिए, ये गियर इसके कम है, मतलब आपस में इनकी गियर रेशियो 1:3 होगी, मतलब इसके 10 है तो इसके 30 होंगे, इसके 20 है तो इसके 60 होंगे, ठीक है। तब हमारे पास क्या होगा कि आरपीएम चेंज हो जाएंगे, आरपीएम कम मिलेंगे। तो पहले गियर में स्पीड थोड़ा मिलती है, टॉर्क ही मिलती है ना। तो हमारे पास टॉर्क मिल रही है, हमें स्पीड नहीं मिल रही, इसलिए हमने ये दिखाया कि यहाँ से जो पावर गई, ये छोटे से बड़े गियर को चलाया, उसका हमने क्या फ़ायदा लिया, टॉर्क बढ़ा ली और स्पीड कम कर ली। अब 90 आरपीएम यहाँ पे और उस तरफ कितने हैं, 30 आरपीएम। कितना अच्छा समझा रखा है ये, ठीक है, कितना अच्छा समझा रखा है। दिखा रहा है कि पावर कहाँ से जा रही है, क्योंकि ये देखो पावर यहाँ पे सीधे दिखा रहा है, ये पावर देखो किस तरह से जा रही है, क्योंकि ये तो फ्रीली मूव कर रहा है। अभी शाफ्ट को कौन घुमा रहा है, ये गियर घुमा रहा है ना, ठीक है। अब हम दिमाग लगाते हैं कि नहीं, ये इसको सेकंड गियर में डालना है, इसको साइड कर दो, ठीक है। और मेरे पास ये वाला जो मूव कर दिया, ये इसके साथ मूव कर गया, इस चीज को नोट करना मेरे भाई, ये लॉक्ड है, ये है जो पार्ट, ये मेरे शाफ्ट के साथ लॉक्ड है। तो इसको अगर इसके साथ जोड़ देंगे, इसको साइड कर देंगे, तो ये वाला गियर फंक्शनिंग में आ जाएगा, ये वाला गियर फंक्शनिंग में आ जाएगा। ये देखो इस तरह से। तो मैं इसको इधर कर देता हूँ, इसका कनेक्शन टूट गया और इसको पकड़ के इधर कर देते हैं। ये देखो अब ये जुड़ गया। अब जो पावर जा रही है, अब स्पीड बढ़ेगी, थोड़ी सी स्पीड बढ़ेगी। अब 60 आरपीएम होगी स्पीड। 60 आरपीएम किस तरह से होगी, यहाँ से पावर जब गई तो यहाँ तक गई। अब इसमें जो गियर है, अब ये छोटा था ना, इसको बड़ा कर दिया थोड़ा सा, और ये बड़ा था इसको छोटा कर दिया। अब रेशियो चेंज कर दी हमने गियर की, और पावर यहाँ से यहाँ तक जाने लगी। ठीक है, अब पुराने इंजन है, पुराने ये दिखा रखा है। अब इसने स्पीड बढ़ानी है और ज़्यादा, तो और ज़्यादा स्पीड बढ़ाने के लिए डायरेक्ट ही कॉन्टैक्ट बना दिया। लो कहते हैं ये डायरेक्ट कॉन्टैक्ट कर दो इसके साथ, मतलब जितनी इसकी इंजन की स्पीड वो सीधी मिल रही है इसको। इसका तो ये फ्रीली ऐसे ही फा, फालतू में मूव कर रहा है, इसकी जरूरत नहीं है। 90 इधर 90 इधर, चलो काम खत्म हमारा। 90 90 दोनों साइड हमें पावर मिल गई। तो हमारे पास जो शाफ्ट यहाँ पे घूम रही है सीधी हमें पावर मिल रही है, मतलब हमने हाई स्पीड पे चलाई, तो तब हाई स्पीड इतना था। अब लेकिन रिवर्स करना है तो अब रिवर्स करने के लिए इसी देखना, थोड़ा सा इसमें वीडियो में कम समझ आता है, ये एंगल अच्छा नहीं लिया हुआ इसमें इतना ज़्यादा, लेकिन इसमें थोड़ा सा आपको समझना पड़ेगा। ये देखो बैक गियर, ये जो शाफ्ट थी ना, इसके आगे एक और शाफ्ट लगा के और एक अलग से, ये देखो ये लगा के, सॉरी शाफ्ट नहीं, ये अलग से अटैचमेंट है, और ये गियर अटैचमेंट लगाई है, ठीक है, गियर है, तो पावर पीछे से घूम के इधर आ रही है, तो ठीक है अलग से लगा दिया, रिवर्स कर दिया। अब रिवर्स के लिए इसके पीछे ना, पीछे यहाँ पे गियर है जो एक्चुअल में मूव कर रहे थे, ये आगे है, ये एंगल थोड़ा इस तरह से लिया कि दिख नहीं रहा। जो शाफ्ट में पावर आई थी वो पीछे भी आ रही थी, लेकिन हमारे जो गियर चल रही है ये है, ये वाले हैं, तो दिख नहीं रहे प्रॉपर, तो यहाँ पे आगे हैं, ये रिवर्स कर देंगे, डायरेक्शन बदल देंगे। तो आइडल गियर होते हैं, ये रिवर्स में हमारे पास स्पीड ला देंगे। अगर रिवर्स में आएगा तो गाड़ी जो है पीछे जाने शुरू कर देगी। अब लेकिन हमारे पास जब इस तरह से करते हैं ना, ये देखो लीवर, मजा मजा आता है इसको खुला हुआ देख के, फिर मज़ा आता है। अब लेकिन ये दिक्कत आती थी जब भी इस तरह से करते थे ना, तो नॉइस बहुत ज़्यादा क्रिएट होता था, बहुत ज़्यादा, क्योंकि घूमते घूमते हमने इधर हिसाब से शिफ्ट कर देना तो दिक्कत तो आएगी, ठीक है, इस तरह से दिक्कत आती थी। अब ये फ्रिक्शन के कारण कहीं इवन टूट भी जाता था, क्योंकि घूम रहा है देखो स्पीड पे, टक करके आवाज़ आनी और फिर कई बार टूट भी जाता। तो ये लीवर का दिक्कत आती है इसके साथ। इन्होंने फिर कोई ना कोई इसमें भी आइडिया लगाया, कहते नहीं इसका अगर, अगर नहीं लगाएंगे इस तरह से टूटते रहेंगे, आवाज़ करते रहेंगे, तो इसका कोई ना कोई आइडिया लगाना पड़ेगा। हमने ऐसे सोचा कि कोर्क की तरह ऐसे आगे से एंगल छोटा रखें, फिट हो जाए जब उसके बाद, तो ये एक तरह से क्या है कि सिंक्रोनाइज करना। ये देखो ये आइडिया लगाया।
तो इन्होंने आगे बस ये अलग से अटैचमेंट लगा दी। जब अटैचमेंट लगी, ठीक है, आगे से छोटा कर दिया, जब दूसरा इसके साथ अटैच करेगा, ये देखो, तो पहले वो पहले फिट होगा आपस में आराम से, उसके बाद वो सिंक्रोनाइज हो जाएगा। तो इसने ये आइडिया लगा लिया, ठीक है। तो ये इस तरह से मूव करते हैं चीज़ें, gearbox इस तरह से चलता है, ठीक है। इसके बाद बहुत डेवलपमेंट हुई, लेकिन हमें बेसिक्स जो नॉलेज होनी चाहिए वो बहुत ज़रूरी होती है। आई होप कि ये चीज़ आपको समझ आई होगी, ठीक है। और gearbox अगर आपको समझ आए तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि ये gearbox सारी ज़िंदगी याद रहेगा या भूल जाओगे। तो ये वीडियो कैसी लगी आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, ताकि मुझे भी पता लगे कि ये वीडियोस आपको फ़ायदेमंद है या नहीं है। और देखिए ये वीडियोस कितनी पुरानी है, ब्लैक एंड वाइट है, लेकिन आज भी गोल्ड पड़ी है, इसीलिए कहते हैं old is gold, ultimate gold है। इसका फ़ायदा आपको ज़रूर मिलेगा। Thank you, thank you so much.